हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको भी कोई कॉल कर रहा है या आप किसी को कॉल कर रहे हो और आपको बता रहा है Switch Off, तो इसकी क्या वजह हो सकती है, इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको पता होगी कि अगर Phone Switch Off है तो इसका मतलब Switch Off ही बताएगा। पर बारी आती है कि Switch Off नहीं है फ़ोन, तब भी दिक्कत आ रही है। तो इसके लिए सबसे पहले अपनी सिम चेक करिए, कहीं आपने सिम बंद तो नहीं कर दी है। यहाँ पे अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, सिम चेक करिए, सिम सही से लगी है कि नहीं, ये सब चीज़ें चेक करिए। फिर अगली चीज़ है, कहीं आपके फ़ोन में डी एन डी तो नहीं लग गया है, तो आप सर्च लिस्ट में जाएं, यानी कि सेटिंग के सर्च में जाएं। यहाँ पे आप सर्च करें डी एन डी और यहाँ पे आप देखिए अगर आपके फ़ोन में डी एन डी है तो उसे यूज़ करें। और इसको do not disturb के नाम से भी जाना जाता है, तो यहाँ पे आप लिखें do not disturb तो आपको आप मिल जाएगा। इस पे आप टच करें, शायद आपके फ़ोन में ये लग गया होगा, तो आप इसे बंद कर रखिएगा। यहाँ पे लिखा है there be no reminder for incoming calls and notification, ये बंद कर दीजिए, सब बंद होने चाहिए। इसके अलावा अगर आपका फ़ोन जो है उसमें रिचार्ज ख़त्म हो गया है, सिम में रिचार्ज ख़त्म हो गया है, तब भी वो Switch Off बताएगा, ये चीज़ भी आपको पता होगी। फिर अगली और मेन चीज़ है, यहाँ पे आपके फ़ोन में टी टी वाई मोड चालू हो गया होगा तो उसे बंद करिए। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा डायलर पैड में, जहाँ से आप किसी को कॉल करते हो। ऊपर तीन डॉट मिलेंगे, इस पर टच करें, सेटिंग्स पर टच करें और यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, या आपको डायरेक्ट मिल जाएगा टी टी वाई मोड। इस पर टच करें और आपका ये ऑप्शन बंद होना चाहिए। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करो और यहाँ पे आपका यहाँ पे ये बंद हो जाएगा और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करो, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो।